दोस्तों, अगर आप digital seva portal के माध्यम से pan card को अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने pan card की सर्विस को क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप pan card की साइट को क्लिक करते हैं तो आप इस इंटरफेस पे पहुंच जाते हैं और आप यहां पर डिक्लेरेशन पे क्लिक करके लॉगिन कर लेते हैं। यहां पर वीएलई लॉगिन पे लॉगिन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको न्यू pan card apply करना है। यहाँ पर फॉर्म नंबर 49 अल्फ़ा खुल जाएगा, जहाँ पर फिजिकल मोड और डिजिटल डिजिटल मोड, दो मोड यहाँ पर खुलते हैं। तो आज मैं आपको डिजिटल मोड से करके दिखाऊंगा। यहाँ पर pan card मोड आपने कर दिया है कि आपको बोथ ई pan card और हार्ड कॉपी भी चाहिए, तो वो उसको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद पर्सनल डिटेल में आपने पूरे डिटेल्स फिल कर देने हैं, जैसे first name, last name, middle name जो भी है वो आप यहाँ पे फिल करते जाइए। और नेम ऑन कार्ड, जो भी आपके कार्ड पे आपको ओनली फर्स्ट नेम प्रिंट कराना है या पूरा नाम प्रिंट कराना है, वो ऑप्शन है, वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे पूछ रहा है कि आपका कोई अदर नेम है तो आप उसको क्लिक कर सकते हैं, अगर नहीं है तो छोड़ सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ देखिए, डेट ऑफ बर्थ में आपने यहाँ पर डेट, मंथ और ईयर के हिसाब से फिल करना है। फॉर्मेट आपका बिल्कुल सही होना चाहिए। सबसे पहले आपको ईयर को सिलेक्ट करना है, यहाँ से मंथ को सिलेक्ट करना है और आपकी डेट को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो भी मैंडेटरी कॉलम है, जहाँ पे स्टार का एक छोटा सा निशान लगा हुआ है, वो मैंडेटरी होते हैं, उनको भरना पड़ता है। और जो हाईलाइट नहीं हो रहे हैं वो ऑटोमेटिक ये आपके आधार से उठा लेगा। यहाँ पर आपको आपका आधार नंबर देना है, जो कि दो बार डालना पड़ेगा। उसके बाद आपके आधार के ऊपर जो भी नाम है वो सही सही से यहाँ पे एंटर कर देना है। जैसे ही आप नाम एंट्री करते हैं तो यहाँ से आपने नेक्स्ट स्टेप पे आ जाना है, जहाँ पे आपके डॉक्यूमेंट डिटेल ये ऑलरेडी फील्ड होता है। मेक पेमेंट पे आ जाएंगे। जैसे ही आप मेक पेमेंट मेक पेमेंट पे आते हैं तो यहाँ पे आपका digital seva portal से आपके कुछ एक जो भी चार्जेस है, स्टैंडर्ड चार्जेस यहाँ से कट जाता है। इसके लिए आपको अपना पासवर्ड यहाँ पे लगाना पड़ेगा और अपना लॉगिन पिन लगा के आप पेमेंट कर देंगे तो पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। जैसे ही पेमेंट सक्सेसफुल होता है, यहाँ पे आपको एक आधार ऑथेंटिफिकेशन होगा, जहाँ पे आपको एक रेफरेंस नंबर मिलेगा, कॉन्टैक्ट डिटेल, आपके पास टेलीफोन या मोबाइल नंबर जो भी हो उसको यहाँ पे फिल कर दीजिए। उसके बाद ईमेल आईडी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट है जो कि आपको इसमें डालना ही है, क्योंकि कोई भी अपडेट आएगा वो आपकी ईमेल आईडी के ऊपर आपके पास मैसेज आ सकता है। उसके बाद पेरेंट्स डिटेल, जिसका भी नाम आप अपने pan card के ऊपर देखना चाहते हैं या आप चाहते हो कि फादर या मदर जिसका भी नाम उस पर हो, तो वो आप यहाँ पे ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आप फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डालना आपको ज़रूरी होता है। नेक्स्ट कर देंगे।
जैसे ही आप नेक्स्ट करते हैं, अगर कोई भी आपका डॉक्यूमेंट या जो भी कॉलम आपका कहीं छूट गया है तो ये आपको वो शो करेगा, तो उसको आपने सही से फिल कर देना है। सिंगल नेम को ये एक्सेप्ट नहीं करता, तो इसलिए अपने फर्स्ट और लास्ट नेम दो नेम आपको देने पड़ेंगे। नेक्स्ट स्टेप पे आ जाएंगे, यहाँ पे आपका ओटीपी आएगा, वो ओटीपी से आपको ऑथेंटिकेशन करना पड़ेगा। जो भी आपके आधार से लिंक मोबाइल नंबर पे जो भी ओटीपी आता है उसको आप यहाँ पे फिल कर देंगे और सबमिट कर देंगे। आपकी जैसे ही आपका ऑथेंटिफिकेशन हो जाता है तो आपके आधार से डिटेल ये फैच कर लेगा और आपको डिटेल शो कर देगा। आपकी इनकम, जो भी आपकी इनकम है, सैलरी या नो इनकम जो भी है, वो आप इसे टिक कर देंगे। एओ कोड को सही से भर देंगे। उसके बाद वेरीफायर का नाम जो भी अपने आप खुद का भर सकते हैं, अगर आप सीएससी सेंटर से कर रहे हैं तो आप खुद का भी इसमें डाल सकते हैं, या तो जो कैंडिडेट है उसका भी आप फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप करेंगे, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट दिखाएगा जो कि ऑलरेडी फील्ड होते हैं, और यहाँ पे आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट करेंगे, आपके ई जो ई हस्ताक्षर हैं या डिजिटल सिग्नेचर आपके लेगा। यहाँ पे आपका आधार नंबर होगा और आधार ओटीपी आप करके जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके रजिस्टर्ड नंबर पे एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपने इसमें करके गेट ओटीपी पे क्लिक करके ओटीपी मंगा लेना है और जैसे ही ओटीपी आता है अपने ओटीपी को फिल कर देना है। ओटीपी को एंटर कीजिए और सबमिट कर दीजिए। इसकी स्पीड या फॉर्म ओपन होने की स्पीड आपके इंटरनेट की स्पीड के ऊपर भी वेरी करता है। ये सबमिट हो चुका है। देखिए फॉर्म 49 अल्फ़ा, यहाँ पे आपकी पूरी डिटेल्स आ जाएंगे। यहाँ से आप इसको प्रिंट कर सकते हैं या तो डाउनलोड आपके जो फॉर्म है, जैसे आप फिजिकल मोड में करते हो, सेम फिजिकल मोड में भी सेम यहीं तक प्रोसेस होता है। उसके बाद वहाँ आपके पास एक जो फॉर्म है वो फॉर्म आता है, उसमें आपको फ़ोटो चिपकाना होता है और उसको फिर सेम वहीं ऑप्शन में जाके वहाँ से आपके डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करके वहाँ पे अपलोड करने होते हैं। जबकि ये जो डिजिटल मोड हमने किया है इसमें ये ऑटोमेटिक उन सबको यहाँ से अपलोड खुद कर देता है और आपको सिर्फ जो आपका आधार लिंक मोबाइल नंबर होता है उससे आपको ओटीपी प्रोवाइड करना पड़ता है। अभी देखिए आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा कि आपने क्या-क्या डॉक्यूमेंट यहाँ पे लगाए हैं। आपका पूरा भरा हुआ फॉर्म ये आपको शो कर देगा।
जैसे ही हम डाउनलोड साइन पैन फॉर्म करेंगे, ये आपके डाउनलोड में आ जाएगा और यहाँ से आपको आपके पूरे डिटेल्स शो कर देगा कि आपने यहाँ पे क्या क्या चीज़ें परमिशन आपने दी है। अगर कोई इसमें गलती है तो आप चेक कर सकते हैं, अगर सही है तो आप फॉर्म को डाउनलोड करके आपके पास रख सकते हैं ताकि इस पे ऊपर जो आपका रेफरेंस नंबर है ताकि आप अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक कर सको। तो ये थी जानकारी एक न्यू pan card apply करने की। तो जानकारी आपको कैसे लगी? जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें। Thank you. जय हिंद, जय भारत।